BJP के मीडिया हेड से बात करते हैं, क्योंकि मीडिया मैनेजमेंट में बहुत आपने काबिलियत दिखाई है। जरा ईमानदारी से एक बार exit poll बता दीजिए, ईमानदारी से, नेता वाला नहीं। तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि इतनी फाइट टाइट हो गई है कि मोदी जी को गली चौराहे में रोड शो करना पड़ रहा है, पटना में रोड शो करना पड़ा। बहुत जाने माने जो सेफोलॉजिस्ट हैं उनका जो exit poll आ रहा है कि ढाई सौ के पार बीजेपी नहीं जाएगी।
देखिए
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
तो चुनाव का आखिरी चरण समाप्त हो गया है। अभी मेरे साथ हैं दानिश जी, जो बीजेपी के मीडिया हेड हैं। आज चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है, पाँच बजे चुनाव प्रचार खत्म हो जाएगा। उसके पहले इनसे बात करेंगे और जानेंगे कि इनका exit poll क्या कहता है, क्योंकि हम भी exit poll कर रहे हैं एक तारीख को शाम छः बजे से, लेकिन उसके पहले हम बीजेपी के मीडिया हेड से बात करते हैं, क्योंकि मीडिया मैनेजमेंट में बहुत आपने काबिलियत दिखाई है। जरा ईमानदारी से एक बार exit poll बता दीजिए, ईमानदारी से, नेता वाला नहीं।
देखिए, जिस प्रकार से पूरे सातों चरण में हमारे प्रदेश के नेता, राष्ट्रीय स्तर के नेता का जो प्रवास हुआ है, जो सभाएं हुई हैं और जनता के बीच में जो हम लोग गए हैं, और 10 साल में आदरणीय प्रधानमंत्री जी का जो रिपोर्ट कार्ड है, उस रिपोर्ट कार्ड को लेकर जब जनता के बीच में गए और वहाँ से जो अनुभव मिल रहा है, वहाँ से जो अनुभव प्राप्त हो रहा है, उस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि जनता के मन में एक विश्वास है इस एनडीए अलायंस के प्रति। जनता के मन में विश्वास है और आशा और आकांक्षा भी है कि ये जो एक मजबूत सरकार है जो 10 साल में कार्य किया है, आगे भी इस, इसी सरकार से हमें फायदा हो सकता है। और देखिए, जनता ने जब वोट किया इस आम लोकसभा चुनाव में, तो जनता ने ये सोचकर वोट किया कि कैसे भारत को दुनिया में विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाना है, कैसे भारत की सरहद को सुरक्षित रखना है, कैसे भारत की हमारी बेटियों को, हमारी हमारी लड़कियों को, हमारी बहनों को सशक्त करना है, कैसे भारत की बेटियां जो हैं फुटबॉल आज बॉक्सर बन रही हैं, गोल्ड मेडलिस्ट बन, बन रही हैं, कैसे पायलट बन रही हैं, कैसे उनको मौका मिला इस सरकार में। तो इसलिए जो अनुभव आया उस आधार पर मैं कह रहा हूं कि 40 की 40 सीट जो है बिहार के अंदर वो एनडीए जीतने जा रही है।
तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि इतनी फाइट टाइट हो गई है कि मोदी जी को गली चौराहे में रोड शो करना पड़ रहा है, पटना में रोड शो करना पड़ा।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, चाहे वो मुख्यमंत्री हो, हम सब भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं। और कार्यकर्ता होने के नाते, एक राजनीतिक दल का कार्यकर्ता होने के नाते हम सब चुनाव में शिद्दत से जाते हैं और चुनाव में जाकर के अपनी विचारधारा को और अपने 10 साल के रिपोर्ट कार्ड को रखते हैं और जनता हमें स्नेह देती है, हमें आशीर्वाद देती है। इसी के क्रम में प्रधानमंत्री ने पूरे पूरे देश के अंदर जो है अपनी सभाएं की हैं। ये प्रधानमंत्री के इस आयु में भी उनकी जो एनर्जी है वो दर्शाता है। आप तीस पैंतीस साल की उम्र में देखिए, आप व्हील चेयर पे आ गए हैं सिर्फ बिहार में चुनाव प्रचार करते हुए, और देश के प्रधानमंत्री की ऊर्जा देखिए किस प्रकार से उन्होंने 10 साल में काम किया है, और आज जिस ऊर्जा से वो जनता के बीच जा रहे हैं, जनता से संवाद कर रहे हैं, अपने रिपोर्ट कार्ड को रख रहे हैं, तो मुझे लगता है कि ये अकल्पनीय है और ये उस ऊर्जा को दिखाता है कि क्या ऊर्जा है प्रधानमंत्री के अंदर, क्या प्रेम है, क्या स्नेह है इस देश की जनता के लिए और इस देश के लिए। दूसरी तरफ वे लोग हैं जो सिर्फ अपने परिवार के परिवार के लोगों के बीच में जा रहे हैं। लालू प्रसाद यादव, राबड़ी देवी किसी भी आरजेडी के एक उम्मीदवार के लिए चुनाव प्रचार में नहीं गए, लेकिन हाँ वो सारण में जाते हैं क्योंकि सारण में उनकी बेटी रोहिणी आचार्य चुनाव लड़ रही है। पाटलिपुत्र में जाते हैं क्योंकि वहां से उनकी बेटी मीसा भारती चुनाव लड़ रही है। तो ऐसे लोगों को राजद के कार्यकर्ता भी और बिहार की जनता भी जानती है और बहुत अच्छी तरह से समझती है कि ये लोग इस चुनाव में दो दो अलायंस है। एक अलायंस वो है जो देश को आगे बढ़ाने के लिए चुनाव में लड़ रही है, जिसका नेतृत्व नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं, और दूसरा वो अलायंस है जो अपने परिवार को बचाने के लिए, उनको लोकसभा में भेजने के लिए चुनाव में लड़ रहे हैं, चाहे वो लालू प्रसाद हो, चाहे वो ममता बनर्जी हो, चाहे वो राहुल गांधी हो, चाहे वो शिवसेना हो, चाहे वो अखिलेश प्रसाद अखिलेश यादव हो। ये सारे लोग अपने परिवार को लोकसभा भेजने के लिए और अपने राजनीतिक वजूद को बचाने के लिए इस देश के अंदर चुनाव लड़ रहे हैं।
तो क्या 400 पार अभी भी है?
देखिए, जिस प्रकार का अपार जनसमूह, जिस प्रकार का स्नेह और जिस प्रकार के 10 साल के रिपोर्ट कार्ड पे जो विश्वास इस देश की जनता ने दिखाया है, हम पूर्ण विश्वास से ये बात कह सकते हैं कि जब 4 जून को मतगणना शुरू होगा तो बिहार की 40 की 40 सीट, देश के अंदर जो 400 सीट एनडीए जीत करके आएगी, उसमें ये 40 सीट बिहार की महत्वपूर्ण भूमिका निभाने जा रही है।
बहुत जाने माने जो सेफोलॉजिस्ट हैं उनका जो exit poll आ रहा है कि 250 के पार बीजेपी नहीं जाएगी।
देखिए, ये जो पॉलिटिकल पंडित होते हैं इनके अलग अलग आकलन होते हैं। आपने देखा होगा 2014 के भी आंकड़े, 2019 के भी आंकड़े और अलग अलग विधानसभा के चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी को इन्होंने हरा दिया था। लेकिन असली मालिक इस देश की जनता है और उसके द्वारा किए गए पोल से ही ये निर्णय लिया जाएगा कि 400 के पार हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। लेकिन जिस प्रकार से अब तक छठे चरण तक देश की जनता ने वोट किया है, उससे स्पष्ट दिखता है कि 400 के जो पार का हमारा नारा था वो हम पूरा करने जा रहे हैं।
बेरोजगारी और महंगाई मुद्दा था कि नहीं चुनाव में?
इस देश के अंदर जो मुद्दा था वो था मोदी की गारंटी। मोदी की गारंटी कि मोदी जो गारंटी देते हैं उस गारंटी को पूरा करते हैं, ये है मोदी की गारंटी। मोदी ने अपने मैनिफेस्टो में कहा था 2014 में कि भाई राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा शांतिपूर्ण तरीके से होगा, करके दिखाया। मोदी जी ने कहा था कि धारा 370 को समाप्त करेंगे और वहां पे जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए आरक्षण का प्रावधान लाया जाएगा। आज़ादी के बाद पहली बार आरक्षण वहां के लोगों को दिया गया। मोदी जी ने कहा था कि धरती का सबसे बड़ा पाप मुस्लिम बहनों और महिलाओं को जो ट्रिपल तलाक के साथ दिया जाता था वो ट्रिपल तलाक समाप्त करेंगे किसी की हैसियत और हिम्मत नहीं हुई कि रोक के दिखा दे, उसको हमने समाप्त करके दिखाया। तो ये है मोदी की गारंटी। मोदी ने कहा था कि इस देश के अंदर प्रत्येक वर्ष जो है एम्स और आईआईटी और आईआईएम का निर्माण होगा, वो करके दिखाया है। मोदी ने कहा था कि कोई गरीब नहीं रहेगा, कोई भूखा नहीं रहेगा, प्रत्येक व्यक्ति को पांच किलो अनाज देने का काम किया। आपदा आई, प्राकृतिक आपदा आई, मोदी ने सबको जो है फ्री में जो है वैक्सीन लगाने का काम किया। आज देश दुनिया में कहाँ जा रहा है? आज हम दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की ओर अग्रसर हैं और मोदी जी का सबसे पहला अचीवमेंट होगा 2024 में जब हम तीसरी बार सरकार बना करके आएंगे कि ये भारत दुनिया में तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनकर के उभरेगा।
तो बिहार बीजेपी को पूरा भरोसा है मोदी की गारंटी पर और exit poll में हम देखेंगे एक तारीख को शाम छः बजे से कि हमारा exit poll क्या कहता है, किसको कितनी सीटें मिल रही हैं।